बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ASSLAM o ALAIKUM DOSTO, कैसे हैं आप सब। मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए स्पैगेटीज noodles की Recipe लेके आया हूँ। बहुत आसानी से आपको बताऊंगा कि इंशाअल्लाह अगर आपने पहले कभी नहीं बनाई तो भी पाँच से छः मिनट के अंदर आप ये बहुत अच्छी तरह से बनाना सीख लेंगे। करना क्या है, आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपनी मोहब्बत दिखानी है, प्यार दिखाना है और ये स्पैगेटीज आपके नाम है आज। इसको जब आप सर्व करेंगे ना तो इंशाअल्लाह आपके भाई, शौहर या हस्बैंड जो भी हैं वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे। तो Recipe की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक बड़ी सी कढ़ाई के अंदर हम डेढ़ से दो जग पानी के ऐड करेंगे। पानी ज़्यादा होना चाहिए। हम सबसे पहले स्पैगेटीज़ को बॉयल करेंगे और इसके अंदर दो चम्मच cooking ऑयल के जाएंगे ताकि वो बॉयल होने के बाद आपस में चिपके ना, जुड़े ना। तो पहले हम पानी को बॉयल कर लेंगे अच्छी तरह से, बाद में ऐड करेंगे noodls. तो दूसरी तरफ हम उसी दौरान एक बाउल के अंदर दो सौ ग्राम मैंने बोनलेस चिकन लिया है क्यूब्स की फॉर्म में और इसकी हम मैरिनेशन करेंगे। ये एक स्पेशल मेथड है, आपने इसी को फॉलो करना है। एक टेबल स्पून जाएगा इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टेबल स्पून जाएगा नमक और ये है हमारे पास कुटी हुई लाल मिर्च हाफ चम्मच और ये है काली मिर्च पाउडर वन फोर्थ टेबल स्पून। सिरका इसमें जाएगा दो चम्मच और सिरका इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच। ये मैरिनेशन का सिरका और सोया सॉस है, Recipe में अल-, अलग से भी यूज़ होगा। ये स्टार्च है, कॉर्नफ्लोर है एक टेबल स्पून भर के। और अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और चिकन को मैरिनेट होने के लिए हम पंद्रह से बीस मिनट देंगे, इतनी देर काफ़ी है। मैरिनेशन जिस Recipe में होती है ना, उस Recipe की क्या ही बात है। मतलब मैरिनेटेड चिकन जो है इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपके पास स्टार्च, कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे पानी हमारा जो है वो अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है। तो ये हमारे पास स्पैगेटीज़ हैं, noodls हैं, ये देख लें, ये पाइप फॉर्म की है, आपके पास कोई भी अवेलेबल हो आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से बिखेर देते हैं और इसको हम बॉयल होने देते हैं। ये कोई सात से आठ मिनट ले जाती हैं। आप इनको चेक कर सकते हैं पकड़ के इस तरह से। तो ये माशाल्लाह तकरीबन छः से सात मिनट के अंदर बॉयल हो चुकी है। अब इसको निकाल के आपने ठंडा पानी इसके ऊपर ज़रूर लगाना है ताकि ये आपस में जुड़ ना जाए। अब हमने क्या करना है, चिकन को तैयार करना है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दो से तीन टेबल स्पून मैंने लिया है cooking ऑयल और ये जो हमारा चिकन है जो मैरिनेटेड है इसको ऐड करेंगे। अच्छी तरह से बाउल साफ़ करें, कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं होनी चाहिए। और इसको हम पकाएंगे, फ्राई करेंगे यहाँ पे अच्छी तरह से।
तो अब एक और बात कि लोगों का चिकन जो है इसमें सख्त रह जाता है। इसकी वजह क्या है, एक वो मैरिनेशन नहीं करते और दूसरी बात ये कि यहाँ पे वो पानी ऐड नहीं करते। अब हमने पानी, हमने भी यहीं ऐड नहीं करना, पहले हम इसको पकाएंगे ताकि चिकन की जो स्मेल है, चिकन का जो पानी है अच्छी तरह से पहले ड्राई हो जाए। तो तकरीबन इसको हम सात से आठ मिनट पकाएंगे, उसके बाद इसमें पानी ऐड कर देंगे एक छोटी प्याली, ताकि हम इसको सॉफ्ट कर लें, अच्छी तरह से गला लें। पानी के बगैर भी ये हो सकता है, लेकिन वो फिर चिकन जो है सॉफ्ट नहीं होता और अच्छा नहीं लगता। तो पानी हमने ड्राई कर लिया। यहाँ पे देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी लुक आई है। ये जो यहाँ पे आपको एक क्रीमी चीज़ नज़र आ रही है ना, ये स्टार्च है, यानी कि कॉर्नफ्लोर। अब ये हमारे पास गाजर है जिसको हमने जूलियन स्टाइल में काट लिया है। एक प्याली ली है हमने और इसको तीन से चार मिनट हम पकाएंगे। फिर इसके अंदर बंद गोभी ऐड करेंगे एक प्याली भर के। ये भी कटिंग सेम वैसी होनी चाहिए। और हमारे पास है यहाँ पे कैप्सिकम, यानी कि शिमला मिर्च, मेरी फेवरेट। इसकी तो क्या ही बात है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है मुझे। तो इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हमने जो ध्यान रखना है ना वो ये है कि इन सब्जियों को हमने बिल्कुल मलिया मेड नहीं कर लेना, सॉफ्ट नहीं कर लेना, इनको खड़ा खड़ा रखना है और इनका कलर भी ख़राब नहीं होने देना। अब कलर का ध्यान कैसे रखा जा सकता है तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ, एक बहुत प्यारा टिप है। अब Chinese डिश है तो इसके अंदर चीनी तो जाएगी, एक चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूंगा चीनी का, और पिसी हुई चीनी है ये। अब ये चीनी दो काम करेगी, एक तो ये कि इसके अंदर थोड़ी सी मिठास आ जाएगी जो कि इस डिश के लिए बहुत ज़रूरी है, और दूसरा ये सब्जियों का कलर भी ख़राब नहीं होने देगी। तीन टेबल स्पून यहाँ पे सोया सॉस ऐड किया है मैंने और तीन टेबल स्पून ही मैंने सिरका ऐड किया है। ये क्वांटिटी आप कम ज़्यादा नहीं कर सकते, इतनी ही होगी। अब हमने इसको थोड़ा सा ड्राई करना है, noodls यहाँ पे ऐड नहीं करनी क्योंकि यहाँ पे अभी पानी पानी है, तो हम इसको ड्राई करेंगे। ये देखें आप, तेज़ आंच के ऊपर आप इनको ड्राई कर लें। अब ये हमारे पास एक प्याली भर के केचप है। केचप की Recipe मैं अपने चैनल पे दे चुका हूँ। केचप Recipe ijaz लिख लें, आपको Recipe मिल जाएगी। इनको मिक्स करेंगे, चम्मच थोड़ा ध्यान से, तेज़ तेज़ नहीं आपने घुमाना। और यहाँ पे हमने इसको पकाया है कोई तीन से चार मिनट। तो अब बहुत ही मज़ेदार स्टेप, ये हमारी जो स्पैगेटीज़ हैं, जो noodls हैं, इसको हम ऐड करते हैं इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और यहाँ पे आपने घुमाना ज़रा इसको, मतलब मिक्स जो करना है ना वो ध्यान से करना है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें। अब मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि हमारे ये जो noodls हैं, स्पैगेटीज़ हैं, ये टूटे ना। अगर ये टूट गई, छोटे साइज़ की होगी तो Recipe बिल्कुल समझ लें बेकार सी हो जाएगी। और यहाँ पे खुशबुएँ तो माशाअल्लाह क्या ही बात है।
दोस्तों, अगर आपको लग रहा है कि मैं आपको कोई अच्छी चीज़ सिखा रहा हूँ तो आपका काम बनता है कि भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। ये आपकी मोहब्बत होती है, प्यार होता है, ये आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है, बिल्कुल फ्री है, तो आप सब्सक्राइब कर दिया करें, ये बहुत ज़रूरी होता है हमारी हौसला अफजाई के लिए। तो फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया यहाँ पे, और जो आ गया आपने उसको बंद कर देना है यहाँ पे, और यहाँ पे इसको हम प्लेट में निकालेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए जी माशाअल्लाह से हमारी जो noodls हैं, स्पैगटीज़ हैं, वो तैयार है। फाइनल लुक को मिस मत करिएगा, आज आपको बहुत मज़ा आने वाला है। देखें ये कितनी जूसी है। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो उसने दी हमारे हाथों में, हमारे खानों में। आज की डिश तो वाकई ही यकीन करें इतनी माशाअल्लाह सुभान अल्लाह खूबसूरत है कि मुंह में पानी आ रहा है। अगर आपको लग रहा है कि मेरी डिश के अंदर कुछ वज़न है, कुछ खूबसूरती है या कुछ मैंने आपको सिखाया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। कोई सवाल हो ijaz Ansari से ज़रूर पूछिए। और अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।